JEE Main का फाइनल रिजल्ट आ चुका है और इस रिजल्ट के बाद अब बच्चों के दिमाग में ये चीज आ गई है कि कौन सा college JEE Main के स्कोर के थ्रू ले सकते हैं। ये वीडियो इसी चीज की गाइडेंस के लिए है। हेलो students, मेरा नाम है Prashant Jain और इस वीडियो में हम लोग JEE Main की रैंक के बेसिस पर क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हैं और क्या-क्या ऑप्शंस एक्सप्लोर किए जा सकते हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। JEE Main का रिजल्ट 30 अप्रैल को डिक्लेयर हुआ और उसके बाद बहुत सारे बच्चे तो अब JEE Advanced की तैयारी करने लग गए हैं और कुछ बच्चों के दिमाग में अब ये भी आ गया है कि JEE Main के अंदर अब क्या करना है। JEE Main की जो रैंक होती है उसके बेसिस पर जो counselling होगी वो josaa के थ्रू होगी। josaa एक ऐसा पोर्टल है जहां पे JEE Advanced की रैंक और JEE Main की रैंक के बेसिस पर सारे कॉलेजेस मिलते हैं। josaa के प्लेटफॉर्म पर IITs अवेलेबल होते हैं, NITs अवेलेबल होते हैं, GFTIs अवेलेबल होते हैं, ट्रिपल ITs अवेलेबल होते हैं और टोटल मिला के तकरीबन 35,000 सीट्स पर क्या बच्चे को मिल सकता है वो डिसाइड होता है। अब इसमें JEE Main के अंदर खासकर कुछ ऐसी चीजें होती है जो बच्चे को ध्यान रखनी होती है। जो JEE Main का रिजल्ट आया है उसके अंदर CRL आई है, कॉमन रैंकिंग लिस्ट के अंदर जो रैंक होती है, उसके बाद जो कैटेगरी रैंक होती है वो भी होती है। हर एक स्टेट के अंदर जो NITs होते हैं उसमें दो तरह से सीट्स एलोकेट होती हैं। एक होती है होम स्टेट जिसमें 50% सीट रिजर्व होती है और अदर 50% जो होती है वो बाकी सारे बच्चों के लिए होती है। इन विद इन दिस 50% जो ओबीसी रिजर्वेशन है, ST SC reservation है और जो PWD के लिए रिजर्वेशन है वो भी इंप्लीमेंट किया जाता है। तो अगर आप मान लीजिए किसी बच्चे की 1000 रैंक आई है और उसको होम स्टेट की जो kota की जो सीट है उसके हिसाब से CS मिल रहा है और अगर मान लीजिए ऑल इंडिया के हिसाब से नहीं मिल रहा है, तो ये बच्चे का ऑप्शन होता है, बच्चे के पास ये चॉइस होती है कि वो होम स्टेट चूज करे या ऑल इंडिया सीट चूज करे। तो ऐसे केसेस में जनरली होम स्टेट चूज करना अच्छा होता है। अब मैं आपको एक केस से समझाने की कोशिश करता हूं। ये देखिए होता क्या है, nit तिरुचिरापल्ली है, ये one of the most famous NIT है। अब मान लीजिए ऑल इंडिया रैंक के बेसिस पर आपको यहां पे मैकेनिकल मिल रहा है और अगर आप ऐसा हम केस ले लेते हैं कि हरियाणा के हैं, nit कुरुक्षेत्र भी काफी फेमस nit है। अब nit कुरुक्षेत्र में आपको होम स्टेट kota से कंप्यूटर साइंस मिल रहा है। कंप्यूटर साइंस ब्रांच काफी अच्छी मानी जाती है और कुरुक्षेत्र बट nit तिरुचिरापल्ली से थोड़ा सा हल्का college माना जाता है। तो यहां पे अगर आपको ब्रांच को प्रायोरिटी देना है तो आप अपनी होम स्टेट के हिसाब से जो रैंक आई है या फिर जो होम स्टेट kota है उसके हिसाब से आप हरियाणा में सीट ले सकते हैं, या फिर अगर आपको college प्रायोरिटाइज करना है तो आप ऑल इंडिया kota के हिसाब से तिरुचिरापल्ली में एडमिशन ले सकते हैं। इसकी जो कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट है आपको नेट पे मिल जाएगी। हर एक बच्चे को नेट पे ये देखना चाहिए कि जो ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक्स हैं वो क्या थी पिछले साल 2018 की counselling में, जो सेवंथ राउंड ऑफ counselling था उसके बाद ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक क्या थी।
इनका जो लिंक है हम लोगों ने हमारा जो डिस्क्रिप्शन है वीडियो का उसके अंदर दे रखा है। नेक्स्ट बात आती है कि आपकी JEE Main की रैंक के हिसाब से आपको क्या-क्या पॉसिबल चॉइसेस मिल सकती है। अब देखिए, आपने मान लीजिए इंटरनेट पे देखा कौन-कौन से अच्छे कॉलेजेस हैं, उनकी ओपनिंग क्लोजिंग रैंक भी देखी, बट वो लिस्ट इतनी बड़ी होती है कि जनरली कॉम्प्रिहेंड करना पॉसिबल नहीं होता। तो बहुत सारे ऑनलाइन ऐसे टूल्स अवेलेबल हैं जिसमें Branch Predictor नाम से जो होते हैं, जिसमें JEE Main की रैंक के हिसाब से और पिछले रैंक का ओपनिंग क्लोजिंग रैंक कंपेयर करके आपको बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल मिल जाते हैं। ऐसा ही एक Branch Predictor का जो लिंक है वो हमने हमारी स्ट्रिप में डिस्प्ले कर रखा है, आप देख सकते हैं इसको। और इस लिंक पर जाके आप कोशिश कीजिए कि देखें कि आपको क्या बेस्ट पॉसिबल ब्रांच मिल रही है। इससे बच्चे को एक इंडिकेशन मिलता है कि कौन सी रैंक पे उसको क्या बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन मिल सकता है। और बाकी ये ज़रूर कोशिश कीजिए कि कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट भी आप देखने की कोशिश करें, क्योंकि ये जो स्टेप है counselling का ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब counselling चालू होगी, जब JEE Advanced की रैंक्स भी आ जाएंगी, उसके बाद जब counselling चालू होगी तब होगा ये कि बहुत कम टाइम होगा आपके पास और आप सोच नहीं पाएंगे। तो अगर आपके पास अभी सोचने का टाइम है या फिर 27 मई जब JEE Advanced होगा उसके बाद आपका सोचने का टाइम है, तो प्लीज़ आप ओपनिंग क्लोजिंग रैंक जरूर देखें और एक बार अपनी रैंक Branch Predictor में डाल के भी देखें, क्योंकि जो 10,000 सीट्स iit के हैं उसके अलावा जो 25,000 NITs, GFTIs और ट्रिपल ITs में है, उसके लिए आपको ये इंफॉर्मेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो I hope आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। अगर किसी भी बच्चे को रैंक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप अब इस कमेंट बॉक्स में, जो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है वहां पे आप डाल सकते हैं। मैं आपकी खुद पर्सनली हेल्प करने की कोशिश करूंगा। Thank you.